नमस्कार आप देख रहे हैं एबीपी गंगा मैं हूँ सनेलता चलिए न्यूजट फोर की शुरुआत करते हैं बड़ी ख़वर लखनाउ से है जहां आशीश मिश्रा की जमानत अर्जी पर सुनवाई पूरी हो गई है अब कोट ने जमानत पर फैसला है सुरक्षित रख लिय लखिमपुर कांड का मुक्यारोपी आशीश मिश्रा किंद्री ग्रहराजी मंत्री अजय मिश्र टेनी का बेटा आशीश मिश्रा जा हाई कोट की लखनाउ बेंच में जमानत पर सुनवाई पूरी हो चुकी है लेकिन इसका फैसला जो है वो कोट ने सुरक्षित रख लिया तो ये एहम देन है जहां जमानत की अर्जी पर सुनवाई पूरी हो चुकी है और कोट ने फैसले को सुरक्षित रख लिया और माना जा रहे कि दो तिन दिन के भीतर फैसला सुनाय जा सकता है तो लखिमपुर्खिरी कांड का मुक्यारोपी आशीश मिश्रा इरादतन हत्य का आरोप और कई धाराओं में आरोप और अब जब जमानत की अर्जी दी गई है तो इस पर सुनवाई आज पूरी हो चुकी है हाई कोट की लखनव बेंच ने जमानत पर सुनवाई पूरी कर ली है फैसला सुरक्षित रख लिया है और माना जा रहे कि दो से तीन दिन के भ कितने देर चले चली यह पूरी सुनवाई की प्रक्रिया क्या क्या पता चल रहा है जिसमें अचिश मिश्चा की तरफ ते जो सीनियर एड़ एड़ुकेट है गोपाल चकरवेदी उन्होंने पफक शरखा था बंकि दूसरी तरफ जो शाही जी है उनका उन्होंने प्रहस की और इसमें तमाम मुद्दों पर बहत हुई थी अगर वो जमानत पर बाहर उसको फेज़ दिया जाता है तो क्या क्या उसके प्रोजन कॉन्स होंगे जो बचाओ बच्छ था उसका कहना था कि कोई भी किसी बितरे की समस्या नहीं आएगी नहीं वो बाहर जाएंगे और नही रखाएं लुट मुझा पंच्ष की मिलेगी है तो यह तवाम बह्त हुई कघे टक भाध उसके। पार पंच सवरकृत है किसी आए चुनावी माहूल है तो sell kriegen Лगाता पेशले किनों भी क्यों वेंलेगी और जिसे लाइचन पिछले कुम्नों से म्राफD विवेक इंतजार दो से तिन दिन के भीतर होगा कि क्या फैसला लेते हैं और सामने आएगा शुक्रिया विवेक और वर्चुल सा बात कर रही है प्रियंका गांधी रुख करते हैं उनका जाना खेलना और यह सब करना यह काफी आद तक बंद हो गया था तो हम अकेले रहते थ हमने की कोई बाहर से आके हमसे लड़ता था तो एक जो ठोके एकदम टीम बनके उस पर हमला करते थे तो एक टीम ही रहे दोस्ती बहुत गहरी लेकिन हाँ लडाईयां काफी विजबर्दस्त कभी-कभी हमें पिता जी ऐसे अलग कर लेते थे कट बंधन के लिए हर तरफ हाथ पाव मार कर ठक चुके आजाद समाज पार्टी के अध्यक्ष चंदर शेकर आजाद ने आखिरकार एलान कर दिया है कि अब उनकी पार्टी आकेले ही चुनाव मैदान में उतरेगी ये भी कह दिया है कि मेरी लड़ाई भाजपा और उनके स योगियों से है चंदर शेकर ने ये भी कहा कि हमारे चरित्र में धोखा नहीं है गलितों ने मुझे जो कमान सौपी है उनके सम्मान पर कायम रहूंगा पार्टी के सभी कारेकरता नेता अपने स्वाभिमान की लड़ाई लड़ेंगे देखिए चंदर शेकर आजाद लंब लड़ाई लड़ास जचनद शेखरा आजाद ने ये बहां कि हमारी भाजपा उनके सही通वागियों से है कहा कि चरित्र में धोखा नहीं है दलितों ने जो विश्वास जताए है और जो स्वाभिमान दिखाया है मैं उसके साथ रहूँगा उस पर कायम रहूँगा जब आने पर काशिर राम जी ने मुलायम सिंग जी को मुख्यमिंद्र बना तो धोका किस ने दिया? क्या आप मुझे बता देंगे? तो हमारे चरितर में धोका नहीं है हमने धोका ना दिया ना देंगे और मैं फिर क्या राउन से मेरी लड़ाई नहीं मेरी लड़ाई है बीजेपी से क्योंकि पिछले कुछ दिनों में एक नौजवान हूँ न तो वो सारी बात दिल पे ले जाता हूँ इसके साथ ही चंदरशिकर आजाद ने कहा कि हमारी पार्टी टिकट बटवारे में सामाजिक न्याय दिखाएगी या दिखाई देगा हमने 18 फीसदी मुस्लिमों को 42 फीसदी दलितों को 23 फीसदी दूसरे समुदाय के लोगों को टिकट देने की ठानी है आपको हमारे टिक्टो में देखने को मिलेगा समाजिक न्याय जिसकी संख्या मारे उस्कों इससे धारिय है आपको दीजरितों डिकटों को मिलेंगे जन्डशित डूत्रा ते बार बाद 12% जो पिछडे वर के लोग हैं उनको टिकट दे जाएंगे जिसमें इंदु धरम के पिछडे वर के भी लोग है कि उसके बाद 5 पर सेंट व्लोग एस्टी के लोगों को भी टिकट देंगे और बाकि जो टिकट है वो हमारा जो अन्यधार्मिक लग संक्यक है, मुस्लिम, सिख, बोच जैद, पार्सी, 18% मुस्लिमों को और बागी सब को मिला के 30% टिकेट हम लोग देने का काम इसी बीच बड़ी खबर मिल रही है शाजहापूर से जहां 6 विधान सभा सीट पर सपा ने प्रत्याशी घोशित कर दिये हैं नगर विधान सभा से तनवीर खान को सपा का टिकेट मिला है, कट्रा विधान सभा से सपा के राजेश यादो प्रत्याशी हैं, तिलहर से रोशन लाल वर्मा को सपा का टिकेट मिल चुका है, पुआया विधान सभा से उपिंदर पाल को टिकेट सुनिश्चित, दलालाबाद विदान सभां से नीरज मौर्य को भी सपा की ओर से टिकेट मिल चुका है तो देखे ये बड़ी जानकारी, बड़ी अपडेट शाजा अप ओर से सपा की ओर से प्रत्याशियों के नाम घोशित हो चुके हैं छह विदान सभां सीटों पर ये नाम सामने यहां नगर, विदानसबाद सीट से तन्वीर खांग पुर्ण करते है तो सपा के राजेश या दों प्रतयाशी बनाय तिलहर, विदानसबाद से रोशल, लाल, वर्मा पर भरोसा जताया गया है पुंआया, विदानसबाद क्षित्र से उपंद्रपाल को टिकट मिला है जबकि जलालाबाद विदानसाबाद से नीरज मौर्या को अब चलिए कोशलेंद्र हमारे सायोगियां उनसे जानते हैं कि क्या कुछ देख करके यह टिकेट बाटा गया है उमीद के मुताबिक है या फिर कुछ और भी तस्वीर होगी पर दोनों को टिकेट बखता है और इन दोनों को टिकेट बखता है और इन वह टिकेट बहां पर करें तो मेरा को पिस्ति ने इसके आजर हम बात करें तो कट्रा विधानस्पा चेतर से राजेश कि आदब कर वो टिकेट बखता है और शुरेशकुमार खन्ना जो के बिलिट मंत्री हैं लगातार तात बार बिखता है और आज़ी बार चुना लड़ने जा रहे हैं तो यह बहुत बड़ा फैसला है एकलेस का समाज़ादी पार्टी का फिर से भरुसा जाता से हुए तंदिक खांको फिर से नगर विधानसबाद की तर लड़ाया है जो नए टिकेट के अगर हम बात करें तो पुबाइना विधानसबाद शेतर से बिधायक रही हैं शकुम् तो उन पर वरुसा जाता ते हुए उन्हें विधानसबाद से टिकेट लिया गया है तो यह देखिए किस तरीके से एक बड़ा सियासी दाओं है टिकेट के रूप में जो दिखाई दे रहा है छे सीटों पर हमारे सायोगी कोशलेंद्र ने बताया जहां सबसे दिल्चस्प लड़ाई कहां देखने मिलेगी कोशलेंद्र सबसे अगर बुचस्प लड़ाई कि अगर बात करें तो अभी समाझ बड़ी पार्टी के अगरम बात करें तो इसने यहां पर छे विधानसभाओं में अभी तक जलालाबाद विधानसभा चेतर पे आज तक खाता नहीं खोल तो इसलिए शरद वीर अभाजपा में जा सकते हैं पहले ते महां पर बड़ायक हैं समाज़ादी पार्टी से तो इन दोनों के बीच में का मुकाबला मना जा सकता है लेकिन कही न तहीं नेरज मोरेश की वहां पर बड़ायक रह सुगे हैं और इसकतीब उनकी मजभूथ है तो कहीं न कहीं कड़ी चकर होगी बाचपार उसपह के बीच दिखाई दे रहा है दोनों प्रतियाशी के आगे है ना कोशलेंद्र देखा जाए क्योंकि सिंबल्स की तो अदला बदली हो गई जी जी बिल्कुल बिल्कुल अदला बदली होगी है और यहां पर बड़ा ही द अब बात करें तो पुवायाई सीट वियाटी जाती है लेकिन उससे जादा महत्पूंस तर मानी जाती है तो नजर विधान सबाश्यत्त से मानी जाती है अब बात करें तो तन्वीर खाहिए लेकिन जाती है लेकिन जाती है लेकिन अपने खारेकाल में अग्षाधापुर की बात करें तर चौदूस जिन्टे में तेस्किन इसमें बिजी हरही है अगर विखास कर रहे हैं तो इसे जी सुवें क्योंकि ये करिये इन माने गए है समाजवादी पार्टी की जिसने विधान सभाचुनाव के लिए 300 यूनिट प्री बिजली करने का फैसला लिया है सपा कल से अपने अभियान की शुरुआत करने जा रही है जिसका नाम है 300 यूनिट मुफ्त पाओ नाम लिखवाओ छूट न जाओ ये अभियान का नाम है इसके तहत कारेकरता घर घर जा करके नाम लिखेंगे आज अखिलेश यादव ने प्रस कांफरेंस करके इसकी जानकारी भी दी है इसके साथ अखिलेश यादव ने विरोज़्यों पर हमला भी किया कहते हैं कि अब्दुल्ला आजम को फसाने में कॉंग्रेस और बीजेपी दोनों का हाथ है और ऐसा उन्होंने आरोप लगाया इसके अलावा उन्होंने नाहीद असन और कृष्णा पटेल की भी चर्चा के समाजवाली पार्टी ने फैसला लिया है कि जिनके पास वर्तमान में घरेलू बिजली के कनेक्शन है उनके बिजली के बिल में जो नाम लिख करके आता है वही नाम लिखाएं ये अभिहान समाजवाली पार्टी का कल से शुरू होने जा रहा है 300 यूनिट मुफ्ट पाएं नाम लिखाएं और नाम न छूड़ जाएं जिस समय भाते दिनता पार्टी का मैनिफेस्टो आएगा उसके बाद समाजवादी पार्टी का मैनिफेस्टो लाएंगे और बहुत सारे सुजाव हमें समय समय पर मिले हैं सोशल मीडिया के मादधन सही मिले हैं हमारे सुबचिन तक हैं उन्होंने भी दिये हैं समय समय पर किसान संगठन के लोग मिले हैं या और संस्थाओं के लोग मिले उन्होंने भी बहुत महतूर सुजाव दिये हैं बड़े पेमाने पर डॉक्टर्स मिले हैं लगातार डॉक्टर्स भी संपर्ग में उन्होंने भी कुछ सुजाव दिये हैं तो लगातार सुजाव समाजवादी पार्टी तो मिले हैं जिनों ने दिये हैं उनके सुजावों को रखा है तो ये समाजवादी पार्टी की लगातार कोशिस है कि प्रोग्रेसिव काम हो, डवलिमेंट के काम हो, लोग को जोडने का काम हो हम लोग जोड रहे हैं कभी नफल की राद दीन नहीं करते कभी किसी बात को लेकर किसी से नहीं जोडते वाचिर इंतापाड़ी कि देखिए हमारे मुख्यमांती जी कहते हैं जीन्स इनके ऐसे हैं याद है या नियाद है अभी कुछ दिन पहले मुख्यन्ती जी ने कहा ये हमारे जीनस ऐसे हैं तो में चाहूँगा कि मुख्यन्ती जी हमारा आपका दोनों का सेंपल ले लो जीनस चेक कर लो किसके कैसे हैं हमारा भी सेंपल भेज़ो टाक्टर हम भी दे रहे हैं अपना भी सेंपल दे दो तो यह प्रोग्रेस है कि हम जीन्स पर बात नहीं करते हैं शामली से बड़ी खबर है नाहिद हासन की जमानत याचिका खारिज हो गई है गैंग्स्टर की सुनवाई में शनिवार को गिरफतारी हुई थी शामली से समाजवादी पार्टी ने इन्हें चिकेट दिया था लेकिन अब देखिए जमानत मिलनी मुश्किल है क्योंकि याचि का कारिज हो चुकी है शामली से समाजवादी पार्टी ने चिकेट दिया था और अभी नाहिद हासन की मुश्किले बढ़ती हुई दिखाई दे रही है